नमस्कार आप देख रहे हैं BDF अलबेली तुनिया पंजाब में विधान सबाद चुनाव से पहले पूरो प्रधान मंत्री और कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता डॉक्टर मनमोहन सिंग ने पंजाब की जनता को वीडियो के जरी अपना संदेश दिया पूरो प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग ने कहा कि आज के इस्तिती बहुत जिनता जनक है क्योंकि सरकार के नेतियों की वज़ा से कोरोना काल में महगाई, बेरोजगारी बढ़ रही है मनमोहन सिंग ने पी-म मोदी की सुरक्षा का मसला उठाकर पंजाब की सीम और लोगों का अपमान भी के केंदर सरकार पर हमला बोलते हुए मनमोहन सिंग ने कहा कि मौजूदा प्रधान मंत्री अपनी गल्तिया मान कर उसे सुधारने के जगा कमाल खान ने ट्विटर पर लिखा कि पूरो प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग जी ने कहा है कि बिन बुलाए बिर्यानी खाने जाने से रिष्टे अच्छे नहीं होते है मोदी जी अंग्रेजों की तरह फूट डाल कर राज कर रहे हैं देश इस वक्त बहुत गलत हाथों में है अगर मोदी जी 20 साल और राज करेंगे तब भी नहरू जी को ही दोस्त देते रहेंगे इतना ही नहीं कमाल खान ने एक और ट्वीट करते हुए पियम मोदी पर तंज कसा है कमाल खान ने लिखा है कि अखिलेश यादो मेडन इंडिया साइकल की सवारी का प्रशार कर रहे हैं और मोदी जी अपने UK निर्मित रेंज रोवर का उप्योग करके और इटली में बने रेबन पहन कर प्रशार कर रहे हैं तो असली देश भक्त कौन है कि आरके के अलावा आने लोग भी इस मामली में अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं वैसे जब जब देश के किसी राज़े में भी चुनाओ होता है तो इस तरह के प्रतिक्रियाएं लगातार देखने को मिलते हैं और बात करें कमाल आरखान की, तो कमाल आरखान हर मुद्धे पर अपनी राय बेबाकी से रखते हैं इसके बाद सोशल मेडिया पर कई बार उन्हें आलुजनाओं का भी शिकार होना पड़ता है बेरहाल कमाल खान को लीकर आप क्या कहेंगे क्या कमाल खान जो कह रहे हैं कि अगर मोधी जी 20 सालों तक देश में और राज कर्ते हैं तो भी वो पंडित जवाहलाल नहरु को दोश देते रहेंगे क्या इन बातों में कोई सचाई है याँ आको क्या लगता क्या पीम मोधी अगर 20 साल देश में तुद्धान मंत्री रहते हैं तो क्या देश की काया पलट हो जाएगी या फिर वो भी इस तरह से पूर पीम बंडित जवाहलाल नहरू को ऐसे ही दोश देते रहेंगे जैसा कि कामालार खान कह रहे हैं आप अपने जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर देजेगा आपका बहुत बहुत शुक्रिया देखते रहें बेडियाप न्यूज जै महाकाल